जय श्री राम दोस्तों, आज के एक और नए लर्निंग वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे breakout swing trading strategy के बारे में कि कोई पैटर्न का ब्रेकआउट होता है, ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट होता है, तो वहां पर हम लोग कैसे ट्रेड कर सकते हैं, स्टॉप लॉस क्या होगा, टारगेट क्या होगा, कौन कौन सा वो पैटर्न है जो ब्रेकआउट पर सबसे अच्छा वर्क करता है, ये सारा कुछ हम लोग समझेंगे। तो कुछ ऐसे स्टॉक मैं आपको दिखाऊंगा जिसमें ब्रेकआउट हो चुका है और कुछ ऐसे स्टॉक देखेंगे जिसमें ब्रेकआउट होने वाला है। एक या दो मई को मैं एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने आपको दो स्टॉक बताया था कि अगर इस स्टॉक में ब्रेकआउट मिलता है तो हमें एक अच्छा मूव देखने को मिल सकता है, जिसमें से हमारा पहला स्टॉक था जे डब्ल्यू एल का। अभी ये स्टॉक जो है वो हमारा टारगेट के पास है, लेकिन इसमें एंट्री नहीं बना। क्यों एंट्री नहीं बना वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। दूसरा जो स्टॉक हमारा था वो है I R C T C का। देखिए ये जो स्टॉक है यहाँ अभी देखेंगे तो ये हमारा एंट्री के पास में ही है। यहाँ कहीं जब प्राइस था तब मैंने आपको बताया था कि अगर इसमें ब्रेकआउट होता है तो हमें एक अच्छा मूव देखने को मिल सकता है, लेकिन उस समय ये ब्रेकआउट नहीं हुआ, प्राइस नीचे आया, ठीक है। और प्राइस नीचे आने के बाद ये ब्रेकआउट दिया है। अभी इसमें टारगेट नहीं मिला है, ये अपने एंट्री के पास में ही मूव कर रहा है। अब बात करते हैं उन पैटर्न्स के बारे में जो सबसे अच्छा वर्क करता है swing Trading में। पहला जो हमारा पैटर्न है वो है रेक्टेंगल चार्ट पैटर्न। आप कभी भी swing Trading के लिए स्टॉक सिलेक्शन करिएगा या किसी स्टॉक को बाई करिएगा तो सबसे पहले उसमें आपको देखना है कि जो हमारा ट्रेंड है वो एक अप ट्रेंड में होना चाहिए, ठीक है। और अप ट्रेंड के बाद आपको ये रेक्टेंगल चार्ट पैटर्न दिखता है, ठीक है, तब आपको उसमें बाई करने का प्लान करना है। देखिए रेक्टेंगल चार्ट पैटर्न क्या होता है कि हमारा जो प्राइस है वो एक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बीच में मूव करता है, और जब सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बीच में मूव करता है और फिर इसका ब्रेकआउट होता है तब हम लोग यहाँ पर अपना swing Trading के लिए प्लान कर सकते हैं। और जब ये ब्रेकआउट हो रहा है तो वहाँ पर आपको वॉल्यूम बार देखना है कि जो पहले इसके प्रीवियस में जो वॉल्यूम बार बना है वो छोटा-छोटा होना चाहिए, ठीक है। और ये जो ब्रेकआउट हुआ है उस कैंडल का जो वॉल्यूम बार होना चाहिए वो एक बड़ा वॉल्यूम बार होना चाहिए। अब जब रेक्टेंगल चार्ट पैटर्न का ब्रेकआउट होता है, ठीक है, ब्रेकआउट होने के बाद इस जो कैंडल ब्रेकआउट किया है उस कैंडल के हाई के ऊपर जब हमारा प्राइस निकलता है तब हम क्या करेंगे, वहां पर अपना बाई करेंगे, ठीक है। और जो कैंडल ब्रेकआउट दिया है उस कैंडल के लो के नीचे हमारा स्टॉप लॉस होगा। अब दूसरा जो हमारा चार्ट पैटर्न है वो है असेंडिंग ट्रायंगल चार्ट पैटर्न। देखिए जब हमारा प्राइस एक अप ट्रेंड में रहता है और अप ट्रेंड में रहने के बाद यहाँ हाई लगाने के बाद प्राइस क्या होता है, नीचे आता है, नीचे आता है, फिर से प्राइस हमारा जब जाता है तो प्रीवियस हाई से ही रेजिस्टेंस फेस करता है और फिर प्राइस नीचे आता है। और जो ये प्रीवियस लो है इस लो के ऊपर लो लगाता है, फिर से प्राइस ऊपर जाता है और प्रीवियस हाई से जहाँ से रेजिस्टेंस फेस किया है फिर से वहीं से रेजिस्टेंस फेस करता है और प्रीवियस लो के ऊपर लो लगाता है। तो यहाँ पर हमें एक असेंडिंग ट्रायंगल चार्ट पैटर्न देखने को मिलता है। जो ये हायर लो बनाया है, ठीक है, इस हायर लो को कनेक्ट करते हुए हम लोग क्या करते हैं, एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं, ठीक है। और जब इस असेंडिंग ट्रायंगल चार्ट पैटर्न का ब्रेकआउट होता है तो जब इस कैंडल के हाई के ऊपर एक कैंडल हमारा सस्टेन करेगा, ठीक है, सस्टेन करेगा, प्राइस हमारा इस कैंडल के हाई के ऊपर निकलेगा, जो ब्रेकआउट दिया है उस कैंडल के हाई के ऊपर जब हमारा प्राइस निकलेगा तब हम लोग वहाँ पर अपना बाई पोजीशन बनाएंगे और जो कैंडल ब्रेकआउट दिया है उस कैंडल के लो के नीचे हम अपना स्टॉप लॉस रखेंगे। तीसरा जो चार्ट पैटर्न है वो है हमारा cup and handle chart pattern, ठीक है। यहाँ क्या है, प्राइस हमारा एक अप ट्रेंड में रहता है और यहाँ जाकर रेजिस्टेंस फेस करता है, प्राइस थोड़ा सा नीचे आता है, फिर से जाता है वो प्रीवियस हाई से ही रेजिस्टेंस फेस करता है। और जो यहाँ से यहाँ तक का मूव है इसका थर्टी परसेंट यहाँ से डाउन होता है, ठीक है। यहाँ से जो करेक्शन होता है ये इसका थर्टी परसेंट होता है, ये जो कप बना है इसका थर्टी परसेंट यहाँ से डाउन होता है और फिर इस ये जो ब्रेकआउट होता है तो इसे हम लोग cup and handle chart pattern बोलते हैं। अब जब ये ब्रेकआउट होता है और इस ब्रेकआउट कैंडल के हाई के ऊपर जब हमारा प्राइस निकलता है तब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, अपना बाई करेंगे और जो ये कैंडल का लो है इस कैंडल के लो के नीचे हम लोग अपना स्टॉप लॉस रखेंगे जो कैंडल ब्रेकआउट दिया है। तो यही तीन चार्ट पैटर्न है जो सबसे अच्छा वर्क करता है swing Trading में। तो सबसे पहला जो हमारा स्टॉक है वो है मैरिको। अगर इसको वीकली टाइम फ्रेम पर आप देखेंगे, ठीक है, ये वीकली टाइम फ्रेम है, अगर इस पर देखेंगे तो ये जो हमारा ऑल टाइम हाई लगा था ये अठारह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को ऑल टाइम हाई लगा था और इसके बाद जब ये ब्रेकआउट हो रहा है तो ये ढाई साल के बाद ब्रेकआउट हो रहा है, यानी कि जो ऑल टाइम हाई होता है वही हमारा फिफ्टी टू वीक हाई भी होता है। ज़्यादातर आप स्टॉक में देखेंगे तो जो ऑल टाइम हाई है वो फिफ्टी टू वीक हाई भी होता है, ठीक है। तो ये जो ऑल टाइम हाई है यहाँ से हमारा प्राइस जो है एक बार यहाँ टच किया, ऑल टाइम हाई लगाया, ठीक है, दोबारा यहाँ से टच किया, रेजिस्टेंस फेस किया, प्राइस नीचे आया। अभी जो ये तीसरी बार जो है ये ऑल टाइम हाई को यहाँ से अगर ब्रेकआउट होता है, ठीक है, एक कैंडल ऐसे ब्रेकआउट करता है ऑल टाइम हाई को, ठीक है, तो ब्रेकआउट करने के बाद जो ये कैंडल ब्रेकआउट कर रहा है इसके हाई के ऊपर जब हमारा प्राइस निकलेगा तब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, अपना बाई करेंगे और इस कैंडल के लो के नीचे हमारा स्टॉप लॉस होगा, ठीक है। और ये जो नीचे से हमारा ट्रेंड लाइन आ रहा है, ट्रेंड लाइन है, इसको पहले रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, ठीक है, यहाँ देखेंगे चार बार इस ट्रेंड लाइन को रेजिस्टेंस फेस किया, इसके बाद जब ब्रेकआउट हुआ तो यहाँ से देखेंगे तो ये सपोर्ट फेस कर रहा है इसी ट्रेंड लाइन को, ठीक है। तो यहाँ से अगर ये ब्रेकआउट होता है, एक कैंडल ब्रेकआउट देता है और ब्रेकआउट के ब्रेकआउट कैंडल के ऊपर जब हमारा प्राइस सस्टेन करता है, ठीक है, तो वहाँ पर हम लोग बाई कर सकते हैं और यहाँ से हमें एक अच्छा मूव देखने को मिल सकता है। तो ऑल टाइम हाई या फिफ्टी टू वीक हाई का ब्रेकआउट जब होता है तो वहाँ से हमें एक अच्छा मूव देखने को मिलता है। तो इसमें अगर ट्रेंड देखेंगे, ठीक है, तो ट्रेंड देखेंगे तो अप ट्रेंड है, यहाँ से देखेंगे तो ट्रेंड जो है वो हमारा अप ट्रेंड है, ठीक है, और अप ट्रेंड के बाद इसमें ब्रेकआउट हो रहा है। अगला जो स्टॉक है हमारा वो है I S G E C heavy engineering, ठीक है। इसमें अगर देखेंगे तो जो हमारा ट्रेंड है, सबसे पहले ट्रेंड देखें तो अप ट्रेंड है, ठीक है, और अप ट्रेंड के बाद इसमें अगर देखेंगे तो हमारा जो चार्ट पैटर्न बन रहा है वो है cup and handle chart pattern.
यहाँ देखेंगे हाई लगाया है, ठीक है, और प्राइस हमारा यहाँ एक कप बनाया है और कप के बाद ये हैंडल बना है, ठीक है। और इस cup and handle chart pattern का यहाँ जो हमारा ब्रेकआउट भी हो चुका है, ठीक है, ये कैंडल ब्रेकआउट दे चुका है। तो इसमें हमारा स्टॉप लॉस और एंट्री पॉइंट क्या होगा, ये जो हाई है, ठीक है, इस हाई के ऊपर जब हमारा प्राइस निकलेगा तब हम यहाँ पर क्या करेंगे, अपना एंट्री बनाएंगे। और जो ये कैंडल ब्रेकआउट दिया है इस कैंडल के लो के नीचे हम अपना स्टॉप लॉस रखेंगे, ठीक है। ये जो हमारा स्टॉक है जे डब्ल्यू एल का, इसमें एंट्री क्यों नहीं बना, देखिए जो ये कैंडल ब्रेकआउट दिया है, ठीक है, इस कैंडल को अगर मेजर करेंगे यहाँ से तो ये कैंडल हमारा कितना परसेंट का है, पंद्रह परसेंट का बना है। तो जब भी कैंडल बड़ा बन जाए तो उस कैंडल में आपको एंट्री नहीं लेना है। चौदह पंद्रह परसेंट का अगर कैंडल बन जाता है तो उसमें आपको एंट्री नहीं बनाना है। और जो कैंडल मान लीजिए कि ब्रेकआउट कर रहा है, ठीक है, जो कैंडल ब्रेकआउट कर रहा है और उस कैंडल के एक या दो कैंडल में हाई के ऊपर प्राइस नहीं निकलता है तो फिर आपको एंट्री नहीं बनाना है, उस स्टॉक को आपको अवॉइड करना।